ये स्टुडेंट्स उसके बाद है आपका Elastic String पेचले case में हमने क्या किया था Horizontal Elastic String अब हम क्या करेंगे Particle Elastic String करेंगे देखो क्या के इस है आपका एक Particle of Mass M Hanks in equilibrium from a fixed point at O आपने क्या किया एक Elastic String ली जिसको O and के उपर क्या कर दिया बान दिया ऐसे ठीक है और इस पे क्या किया आपने एक पार्टिकल हैंग कर दिया जिसका मास कितना है आपका M ठीक है तो देखो जैसे ही आप मालो ही आपकी elastic string ये end आपका O ये end आपका A ठीक है इसकी length कितनी दे रखी है इसने L और modulus of elasticity कितना दे दिया lambda देखो क्या किया इसने जैसे ही इस मास को हैंग किया इस string के दूसरे end के उपर तो extension produced होईगी string में उस extension को क्या बोल दिया ओव्यस सी बात है जैसे ही आप इस string के दूसरे end के उपर अगर आप particle को attach करोगे तो क्या होगा वो particle इसको निच्चे की तरफ खिचेगा elastic string है तो ओव्यस सी बात है वो निच्चे खिचेगी तो ये जो extension है ये क्या मान दे इसने E और मान लिया कि आपका जो particle है वो hang करके कहां तक लेके जाएगा इस string को B तक लेके जाएगा पार्टिकल को जैसे ही आप बांदोगे gravity के कारने क्या करेगा निच्चे की तरफ इसको लेके जाएगा एक force तो लगेगा अपर direction में एक लगेगा निच्चे की direction में कौन सा force लगेगा आपका mg लगेगा उपर कौन सा force लगेगा टेंशन लगेगी आपकी आप पे तो जैसे ही आपकी ये tension और ये force due to gravity आपका equal हो जाएगा उस case में पार्टिकल क्या होगा stationary position में आ जाएगा ना वो उपर जाएगा ना वो निच्चे आएगा real life में करके देखना जैसे elastic string पर आपको बांदोगे वो आपके पास क्या आएगा इस तरह से निच्चे जाएगा और एक further point के आने के बाद फर्दर निच्चे नहीं जाएगा वो ठीक है तो इस point के ऊपर जब आपका particle equilibrium में आता है उस case में आपने क्या माली जो भी आपकी tension है वो कितनी है आपकी T note तो देखो बी point के ऊपर आपके पास equation of motion क्या बन जाएगी कि यह जो आपका force है वो किसके equal हो जाएगा इसके equal हो जाएगा तभी तो आपका particle equilibrium में होगा वही कि यह दोनों force क्या होंगे आपका equal हो जाएगे तो क्या case आपके पास mg is equal to T note अब देखो T note क्या है आपके पास tension tension कहां पर इस b point के ऊपर tension का क्या formula होता आपके पास lambda into extension upon original length extension upon original length तो यह आपके पास आगया result यहां से आपके पास sorry L आएगा यहां पर extension upon original length तो यहां से आपकी lambda की value कितनी आ जाएगी M G L Y E इसका हम further करेंगे यूज यह तो आपका case यह अब आगे क्या बूलता है देखो यह then the mass is further pulled from a further length A आपने क्या किया जैसे ही इसके उपर mass को attach किया वो gravity card यहां तक इसको निचे लेके जाएगा ठीक है यहां आके वो क्या करेगा stop कर देगा जैसे ही आपका particle यहां पर निचे जाना फर्दर बंद कर दे तो आप क्या करोगी इसको फिर से निचे खीच दोगी कितना निचे खीचोगी A length तक इसको निचे खीचोगी अब देखो जैसे ही आप इसको निचे खीचोगी एक force लगेगा mg यहां पर दूसरा क्या लगेगा इस जो आपकी elastic string है उसमें क्या होगी इसको उपर लेके जाने की कोशिश करेगा elasticity यही property तो होती है वही कि यह जो आपकी elastic string है वो वापिस से क्या करेगी अपनी position को रिगेन करने की कोशिश करेगी तो क्या करेगी एक force लगाएगी upward direction में वो force आपका क्या लगेगा T लगेगा अब देखो यह जितना particle आपका नि जाएगा यहां तक आएगा यहां तक तो आपके पास क्या लगेगी यह tension जैसे ही इस point के उपर आएगा इसकी यह tension हो जाएगी खतम हो जाएगी फिर इसके उपर क्या लगेगा यह mg force लगेगा जैसे ही particle आपका उपर move करेगा तो तेखो आपका motion में आ चुका है इस point के बड़ा उपर जाएगा और वो कितना उपर जाएगा जितना ये निचे आया है ए डिस्टेंस वो ये इतना उपर जाएगा फिर तो इसका मतलब इस पॉइंट के अबाउट आपका ये किस में मौह करेगा सिंपल हार्मोनिक मोशन में मौह करेगा ये पॉइंट क्या है आपका कि एक position है यहाँ पर point P ठीक है और यह distance कितना है आपका x ठीक है अब क्या करोगे आप इस point के उपर अगर आप equation of motion देखोगे तो वो क्या जाएगे आपके पास mass into acceleration is equal to total force mass कितना है आपका M, total acceleration कितना हो जाएगा, d2x over dt square is equal to net force कितना होगा इस point के उपर, एक तो M, G force आपका, दूसरा कौन सा T force M, G कहाँ पर निचे, T किस direction में है, अब forward direction में, तो क्या बन जाएगा यह आपका M, G, minus T अब देखो, M, G तो आपका agitation, T कितना हो जाएगा lambda into T क्या है आपके पास T तो आपके पास tension है tension क्या हो जाएगी, lambda into extension upon original length अब इस point तक आपकी extension कितनी हो जाएगी E distance तो यह, X distance यह, तो extension कितनी हो गया आपके पास E plus X और original length कितनी थी आपके पास L थी, lambda की value आपने निकाल रखी है, put करके इसको solve कर लेना, क्या आएगा देखो, result, direct click तूमें E को अगर आप mu पुट कर देते हो तो यह किसकी equation बन जाएगी आपके पास, simple harmonic motion की equation बन जाएगी इसका मतलब आपका जो particle है B point के respect में क्या है simple harmonic motion में है, ठीक है अब देखो, जो आपका A लेके चले हो, वो less than E है और आपका जो particle है, जैसे ही छोड़ोगे, release करोगे यहां से वो कितना distance जाएगा, यहां A distance तक जाएगा, जो आपका particle है, वो इस E point को कभी भी cross नहीं करेगा, ठीक है अब देखो, आप निकालोगे इसका time period, time period का क्या formula होता है, अगर point आपका simple harmonic motion में हो, तो 2 pi पाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ आपके पास अंडरूट मू इंटू ए अंडरूट मू की वैल्यू अंडरूट मू की वैल्यू अंडरूट जी बाई ए आपका एजीटे सो यह आपके पास आ जाएगी मैक्सिमम वैलोस्टी ठीक है